Hello learners, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में हम हिंदी essay writing करेंगे जिसका टॉपिक है एक राष्ट्र एक चुनाव, जिसको इंग्लिश में हम वन नेशन वन लॉ के नाम से जानते हैं। तो जब भी हम एक राष्ट्र एक चुनाव के बारे में सुनते हैं तो हमें लगता है ये एक बहुत ही नया और यूनिक सा कॉन्सेप्ट है, पर ऐसा नहीं है। पहले भी हमारे देश में जो है राज्य की विधानसभाओं और लोकसभा का जो चुनाव होता था वो एक ही होता था। ऐसा नहीं है कि हर स्टेट का अलग-अलग टाइम पे चुनाव हो रहे हैं, पूरे देश में एक ही बार चुनाव होता था। और ये जो प्रोसेस था आज़ादी के बाद 1952 से लेके 1967 तक सेम रहा, मतलब तब तक के टाइम पीरियड में पूरे देश का एक ही चुनाव होता था, लोकसभा और विधानसभाओं का। लेकिन 1967 के बाद ये जो साइकिल थी ये ब्रोक डाउन हो गई और उसके बाद से अलग-अलग चुनाव होने लगे। तो इसी के बारे में इस निबंध में देखेंगे हम और इसको समझेंगे इस पूरे कॉन्सेप्ट को। तो यहाँ पे मैंने पंक्ति के साथ इसकी शुरुआत की है। लोकतंत्र का त्योहार है, आज मतदान का वार है, निर्भय होकर मतदान करेंगे, देश का हम सम्मान करेंगे। अब इसका इंट्रोडक्टरी पार्ट देखते हैं। हमारे देश में चुनावों को लोकतंत्र का महापर्व माना जाता है। चुनाव किसी भी देश की लोकतांत्रिक व्यवस्था को जीवित रखने का एक महत्वपूर्ण माध्यम है। तो हमारे देश में जो चुनाव होते हैं उसको हम क्या मानते हैं, लोकतंत्र का पर्व। जैसे कि हमारे कंट्री के अंदर क्या होता है, हर थोड़े दिन में एक नया फेस्टिवल आता है, हम उसको सेलिब्रेट करते हैं। वैसे ही चुनाव का सिस्टम है, हर थोड़े दिन में कहीं ना कहीं चुनाव होता ही होता है। तो उन चुनावों को भी लोग एक फेस्टिविटी के जैसे ही इंजॉय करते हैं, इसलिए हम चुनाव को जो है लोकतंत्र का पर्व मानते हैं। चुनाव किसी भी देश की लोकतांत्रिक व्यवस्था को जीवित रखने का एक महत्वपूर्ण माध्यम है। जो भी लोकतांत्रिक देश होते हैं वहाँ पे चुनाव जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। आज भारतीय लोकतंत्र उस अवस्था में है जहाँ दिखावे का बोलबाला है, जहाँ चुनावों में राजनीतिक दलों का अनैतिक धन पानी की तरह बहाया जाता है। प्रत्येक पाँच वर्षों में संसद और विधानसभाओं में बैठने वाले चेहरे तो बदल जाते हैं, नहीं बदलती है तो बदहाल जनता की किस्मत। वस्तुतः भारत एक बड़ा देश है जहाँ कभी आम चुनाव तो कभी किसी न किसी राज्य के विधानसभा चुनाव वर्ष भर चलते रहते हैं। जैसा अभी मैंने बताया, हमारे देश में आज़ादी के बाद चुनावी प्रक्रिया में अनेक संशोधन हुए जिससे चुनावों को निष्पक्ष, पारदर्शक और सुचारू बनाने का प्रयास किया गया। वहीं दूसरी ओर एक नई चुनावी व्यवस्था का निर्माण करने के संदर्भ में एक राष्ट्र एक चुनाव प्रणाली का प्रस्ताव सामने आया। नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। एक राष्ट्र एक चुनाव भारत में स्थित सभी राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों के विधानसभा और लोकसभा के चुनावों को एक साथ कराना है। तो यहाँ पे इसका मीनिंग बताया है कि एक राष्ट्र एक चुनाव क्या होता है कि भारत में स्थित सभी राज्य, केंद्र शासित प्रदेश, उनकी जितनी भी विधानसभाएं हैं और लोकसभा, इन सब का चुनाव जो है एक ही साथ एक ही बार करवाना। देश की वर्तमान चुनाव प्रणाली में लोकसभा और विधानसभाओं के लिए पाँच साल के अंतराल में अलग-अलग चुनाव होते हैं। हमको पता है कि हर पाँच साल में सब जगह अलग-अलग चुनाव होते हैं। एक देश एक चुनाव प्रणाली के अंतर्गत प्रत्येक पाँच साल के अंतराल में सभी विधानसभाओं और लोकसभा के चुनाव एक साथ कराए जाएंगे।
नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। भारत के राजनीतिक पटल पर पिछले सात दशक से एक राष्ट्र एक चुनाव की चर्चा हो रही है। अब इसकी हिस्ट्री आती है यहाँ पे। वर्ष 1983 में चुनाव आयोग, 1999 में विधि आयोग ने भी और अनेक संसदीय समितियों ने भी एक राष्ट्र एक चुनाव का समर्थन किया है। तो ये जो एक राष्ट्र एक चुनाव की जो बात है ये कब से चली आ रही है? सत्तर साल पहले से चली आ रही है। और वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में चुनाव आयोग और उन्नीस सौ निन्यानवे में विधि आयोग जो था और साथ ही में जितनी भी पार्लियामेंट्री कमिटीज़ होती हैं उन्होंने भी इसको रिकमेंड किया था और वो भी इसके फेवर में थे। हालाँकि वर्ष 1967 तक एक साथ चुनाव भारत में प्रतिमान थे, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि 1952 से लेकर 1967 तक जो थे एक ही चुनाव होता था। वर्ष 1951-52 में लोकसभा और सभी राज्य विधानसभाओं के आम चुनाव एक साथ हुए थे, परंतु 1967 के आम चुनावों के बाद भारत में एक नया राजनीतिक दौर शुरू हुआ और वर्ष 1968 और वर्ष 1969 में कुछ विधानसभाओं के समय से पहले भंग होने के कारण ये चक्र बाधित हो गया। तो ये चक्र जो था वो कैसे बाधित हुआ? कुछ राज्य की विधानसभाएँ जो थी वो टाइम से पहले ही डिसॉल्व हो गई, तो उस कारण से ये जो पूरा प्रोसेस था ना ये टूट गया। नेक्स्ट देखते हैं, नीति आयोग की रिपोर्ट के अनुसार देश में प्रत्येक वर्ष कम से कम एक चुनाव होता है। दरअसल प्रत्येक राज्य में प्रत्येक वर्ष चुनाव भी होते हैं। इस रिपोर्ट में नीति आयोग ने तर्क दिया कि इन चुनावों के चलते विभिन्न प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष नुकसान होते हैं। जनतंत्र का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य सुशासन सुनिश्चित करना भी है। एक राष्ट्र एक चुनाव स्थिरता, निरंतरता और सुशासन सुनिश्चित करने में मदद करेगा। साथ ही सरकार को अधिक समय मिलेगा सरकारी मशीनरी को चलाने में और ज़्यादा ध्यान जन कल्याण की ओर रहेगा। तो नीति आयोग की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग क्या है, देश में प्रत्येक वर्ष कम से कम एक चुनाव तो होता ही है। और कहीं पे मैंने ऐसा भी पढ़ा था कि पूरे पाँच साल के अंदर मैक्सिमम थर्टी एट इलेक्शंस तो होते ही होते हैं थ्रू आउट द कंट्री. इस रिपोर्ट में नीति आयोग ने तर्क दिया कि इन चुनावों के चलते विभिन्न प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष नुकसान होते हैं। मतलब कि जैसे बहुत सारा पैसा खर्च होता है चुनाव के ऊपर, और जब चुनाव होते हैं तो जितने भी सरकारी तंत्र होते हैं और जो पुलिस ऑफिसर्स होते हैं उनकी ड्यूटीज़ लगती है उसके अंदर, और बहुत सारा टाइम वेस्ट होता है इन सारी चीज़ों में। और बहुत सारे जो जैसे कि जब चुनाव होते हैं तब अपनी आचार संहिता लग जाती है, तो उस टाइम पे हम कोई भी जो हमारी योजनाएँ होती हैं उनका क्रियान्वयन नहीं होता है। तो ये सारी चीज़ें जो है ये बहुत ज़्यादा नुकसान करती है। प्लस साथ में जो है गवर्नमेंट जो है प्रॉपरली वर्क नहीं करती, वो वो बस इसी में बिज़ी रहती है कि अब चुनाव यहाँ आने वाला है, अगला चुनाव वहाँ है, हमें यहाँ पे रैली करनी है, यहाँ पे ये सारी चीज़ों में ही सरकार जो है बिज़ी रहती है और इस कारण से उनका जो फोकस होता है वो जन कल्याण पे होता ही नहीं है।
जनतंत्र का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य सुशासन सुनिश्चित करना भी है। एक राष्ट्र एक चुनाव स्थिरता, निरंतरता और सुशासन सुनिश्चित करने में मदद करेगा। तो हो सकता है जब एक राष्ट्र एक चुनाव हमारे देश में लागू हो जाए तो इन चीज़ों से काफ़ी हद तक हमें आराम मिलेगा और सरकार का ध्यान जो है मेन प्रॉब्लम पे जाएगा। साथ ही सरकार को अधिक समय मिलेगा सरकारी मशीनरी को चलाने में और ज़्यादा ध्यान जन कल्याण की ओर रहेगा। जैसा भी मैंने बताया है, तो अब सर जब एक राष्ट्र एक चुनाव हो जाएगा तो सरकार को टाइम मिलेगा और सरकार जो है अपना टाइम उन चीज़ों पे लगाएगी जिससे कि वेलफेयर हो सके स्टेट का। निरंतर चुनाव ने चुनाव आयोग, राजनीतिक दल, प्रत्याशी आदि के पैसा खर्च करने के प्रमाण को बढ़ाया है। सेंटर फॉर मीडिया स्टडीज़ के अनुसार वर्ष 2019 के लोकसभा चुनाव अब तक का सबसे महंगा चुनाव रहा, जिसमें साठ हज़ार करोड़ रुपए के खर्च होने का अनुमान है। तो ये डेटा मैंने लिखा है अभी रिसेंट इलेक्शन में कितना पैसा खर्च हुआ और जो 2014 का जो इलेक्शन था उसमें अप्रॉक्सीमेट थर्टी थाउजेंड करोड़ हुआ था, तो इस बार जस्ट डबल हो गया। एक राष्ट्र एक चुनाव भारत के संपूर्ण राज्य व्यवस्था को प्रभावित करने वाला विचार है। देश के सभी वर्गों को प्रभावित कर नई राजनीतिक सोच को बढ़ाने वाली विचारधारा का निर्माण होगा। इस विचार को समझकर हमें उसके अनुसार कुछ महत्वपूर्ण संशोधन संविधान में करने होंगे। इसके साथ ही सभी राजनीतिक दलों को अपने राजनीतिक हितों से ऊपर उठकर देश के हित के बारे में सोचना होगा, तभी इस व्यवस्था का निर्माण होगा। तो ये कंक्लूडिंग पार्ट है कि अगर एक राष्ट्र एक चुनाव भारत के अंदर लागू होता है तो कैसे ये हमारी पूरी व्यवस्था को प्रभावित करेगा, कैसे एक नई राजनीतिक दौर आएगा। और इसी के साथ जो है कुछ संविधान के अंदर संशोधन होंगे, जैसे आर्टिकल 83 है उसके अंदर होगा, आर्टिकल 85 है, ये जो भी है ना ये पार्लियामेंट और लेजिस्लेचर से रिलेटेड है। आर्टिकल 172 है जिसके अंदर अपनी विधानसभाओं का कार्यकाल है। आर्टिकल 174 है जिसमें इनके सत्र, विधानसभा के सत्र और इनके बारे में, तो बहुत सारे अमेंडमेंट भी होंगे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। और साथ ही जितने भी राजनीतिक दल हैं उनको अपने राजनीतिक हितों से ऊपर उठकर देश के हित के बारे में सोचना चाहिए, तभी जो है हम एक राष्ट्र एक चुनाव जो है इसको ला सकेंगे हमारे देश के अंदर और एक नया विचार और विचारधारा का जो है निर्माण कर सकेंगे। So that's it from today's video. अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो, informative लगी हो, तो please like and subscribe to my channel. Thank you so much.